हेलो फ्रेंड्स, आज हम सॉल्व करेंगे chapter number six, chapter number six जिसका नाम है Bar Graphs, Bar Graphs. ठीक है, इसके अंदर का आज हम देखेंगे practice set number 19। इसके अंदर हम देखेंगे आज practice set number 19, practice set number 19 को आज हम सॉल्व करेंगे। ठीक है, practice set number 19 में हमें पहला क्वेश्चन दिया गया है, the names of the heads of some families in a village and the quantity of drinking water their family consumes in one day are given below. Draw a bar graph for this data. ठीक है, तो अपने को क्वेश्चन क्या दिया गया है कि the name of the head of some families in a village and the quantity of drinking water their family consume on in one day are given below, draw a bar graph. ठीक है, तो अपने को एक डेटा दिया रहेगा नीचे। तो देखो डेटा में सबसे पहला रो में क्या दिया है अपने को, नेम्स दिए गए हैं, जो भी फैमिलीज के नेम है वो दिए गए हैं। और नीचे उसके नीचे क्या दिया, litre, litres of water use. ठीक है, तो अपने को दो क्या दिए गए इसमें, दो रो दिए गए हैं। तो देखो सबसे पहले किसका, कौन से फैमिली का नाम है, रमेश की फैमिली। रमेश के फैमिली वन डे, मतलब देखो हर, हर एक दिन में कितना पानी यूज़ कर लेती है उनकी फैमिली, थर्टी लीटर पानी यूज़ करती है, थर्टी लीटर्स। ठीक है, उसके बाद इसी में क्या दिया है, शोभा, शोभा, शोभा की फैमिली कितना लीटर पानी यूज़ करती है, सिक्सटी लीटर्स पानी यूज़ करती है। ठीक है, उसके बाद दिया है आयुब, आयुब की फैमिली ने कितना वाटर यूज़ किया, फोर्टी लीटर्स वाटर यूज़ किया। ठीक है, उसके बाद दिया है जूली, जूली ने कितना पानी यूज़ किया? 50 लीटर्स पानी यूज़ किया। और उसके बाद लास्ट का दिया राहुल, राहुल की फैमिली ने कितना यूज़ किया? 55 लीटर्स वाटर यूज़ किया। तो देखो अपने को ये डेटा दिया गया है, इसके हिसाब से हमें क्या बनाना है? Bar Graph बनाना है, ठीक है। तो Bar Graph बनाने से पहले सबसे पहले हम अपने डेटा को देख लेते हैं अच्छे से। तो, तो देखो हमें क्या क्या दिया गया है इसमें कि, अ, नेम ऑफ द फैमिली दिया गया है और क्या दिया गया है अपने को इसमें, अ, अपना लीटर ऑफ वाटर यूज, ठीक है। तो ये अपने को दोनों डाटा प्रोवाइड किए गए हैं, ठीक है। अब इसका हमें क्या करना है, एक ग्राफ बनाने का। कौन सा ग्राफ बनाने का है? Bar Graph. तो सबसे पहले देखो आप जब भी Bar Graph बनाओ तो सबसे पहले अपने को एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस को ड्रॉ कर लेना है। तो चलो हम एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस को ड्रॉ कर लेते हैं। तो देखो आप क्या करो, यहाँ पर अपना स्केल रखो और यहाँ से एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करो, ये अपना हो जाएगा वाई एक्सिस, ठीक है। देखो ये मैंने इधर से लेके यहाँ तक ड्रॉ कर लिया। अब यहाँ पर आप एक एरो दे दो, यहाँ पर एरो दे दो, तो ये क्या अपना हो गया वाई एक्सिस हो गया। और एक एक्स एक्सिस ड्रॉ कर लो। तो एक्स एक्सिस को मैंने चलो यहाँ पर देखो मैंने एक्स एक्सिस भी अच्छे से ड्रॉ कर लिया है, ठीक है। तो इसे हम क्या बोलते हैं, एक्स एक्सिस बोलते हैं, और इसे हम बोलते हैं वाई एक्सिस, ठीक है। तो आप यहाँ पर चाहिए तो इसे नाम लिख लो, ये एक्स एक्सिस और ये हो गई अपनी वाई एक्सिस, ठीक है। तो अपने को देखो क्या दिया गया है, एक तो नेम दिया गया है और एक लीटर्स ऑफ वाटर यूज दिया गया है। तो जो नेम होगा वो कहाँ पर आएगा, अपना एक्स एक्सिस पे आएगा, और जो लीटर ऑफ वाटर यूज दिया है कहाँ पर आएगा, वाई एक्सिस पे, ठीक है। तो चलो हम लिख लेते हैं वो भी। और देखो यहाँ पर आपको क्या नंबर दिख रहा है, इसे, इसे हम क्या मानेंगे, नेम को एक्स एक्सिस। तो सबसे पहले हम नेम को एक्स एक्सिस लिख लेते हैं। तो एक्स एक्सिस पे क्या दिया गया है, तो आप इधर ब्रैकेट में लिख के इसे नेम लिख लो, तो आपको पता चल जाएगा कि मैं एक्स एक्सिस पे क्या डिनोट कर रहा हूँ, नेम कर रहा हूँ। तो आप क्या करो, सबसे पहले ये एक लाइन छोड़ के यहाँ पर नेम देना चालू कर दो। तो ये जो पहला होता है इसे छोड़ के यहाँ पर नेम दे दो। तो पहला नेम क्या है अपना, देखो यहाँ पर क्या है, रमेश। तो पहला नेम क्या आ जाएगा इधर, रमेश, ठीक है। फिर वापस से एक लाइन छोड़ के यहाँ पर क्या लिखो, सेकंड नेम क्या है अपना, शोभा। तो सेकंड नेम आ जाएगा अपना शोभा, ठीक है। फिर वापस से एक लाइन छोड़ के कहाँ पर आ जाएगा, यहाँ पर। फिर क्या है, अयूब, अयूब, ठीक है। वापस से एक लाइन छोड़ के क्या आ जाएगा, जूली है, तो ये आ जाएगा जूली। और लास्ट का क्या है, राहुल। तो एक लाइन छोड़ के आप राहुल लिख दो, ठीक है। देखो मैंने सबका नेम लिख दिया। स्टार्टिंग में क्या करना, आप एक एक लाइन छोड़ के लिखने का चालू कर दो, ठीक है। यहाँ पर मैंने ठीक है, ये देखो हमने क्या कर लिया है, यहाँ से अपना ये, ये जो इसको क्या बोला जाता है, ओरिजिन। तो यहाँ पर जीरो, तो देखो एक, एक सेंटीमीटर छोड़ के मैंने रमेश लिखा, फिर वापस से छोड़ के एक शोभा, फिर आयुब, जूली और ये राहुल। तो आपने एक एक सेंटीमीटर छोड़ के लिख लिया, ठीक है। उसके बाद क्या दिया, लीटर्स ऑफ वाटर। तो लीटर्स ऑफ वाटर कहाँ पर आएगा, वाई एक्सिस पे आएगा। तो यहाँ पर आप ऐसे ब्रैकेट बना के लीटर्स ऑफ वाटर यहाँ पर लिख लो, ठीक है। देखो मैंने यहाँ पर लिख लिया लीटर्स ऑफ वाटर, ठीक है। अब उसके बाद देखो अपने को वाई एक्सिस कैसे प्लॉट करना पड़ेगा। यहाँ पर देखो thirty, sixty, forty, fifty, fifty five, ये सब क्या दिख रहा है अपने को, ये सब किसके टेबल में आते हैं, ये सब आते हैं फाइव के टेबल में। और हम इसको किससे, फाइव के टेबल में भी आते हैं और टेन के भी टेबल में आते हैं। तो हम चलो सबसे पहले देखो ज़्यादा नंबर किसमें अपना, टेन के टेबल में। तो हम क्या करते हैं कि ये जो अपना बॉक्स होता है ना, ये वाला एक बॉक्स कितना सेंटीमीटर का होता है, वन सेंटीमीटर का होता है। तो हम क्या पकड़ेंगे कि एक सेंटीमीटर कितने के बराबर हो जाएगा, टेन लीटर वाटर्स के बराबर हो जाएगा, ठीक है। तो हम क्या पकड़ लेंगे, स्केल। और कभी भी आपको स्केल लिखना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो यहाँ पर आप स्केल लिख लो, S C A L scale, और लिख के ऑन वाई एक्सिस, ये वाई एक्सिस है ना अपना, तो वाई एक्सिस में मैं क्या कर रहा हूँ, ऑन वाई एक्सिस वन सेंटीमीटर, मतलब ये जो अपना एक सेंटीमीटर का बॉक्स होता है वो कितने के बराबर है, one centimetre is equal to ten litres of water, ten litres of water के बराबर है, ठीक है। ये अपना था, ठीक है। आई आपको समझा रहेगा कि स्केल लिखना क्यों जरूरी रहता है। नाम तो मैं डायरेक्ट लिख लूंगा, लेकिन जब मेरे को ये प्लॉट करना पड़ेगा तो ये स्केल के बिहाफ पे मैं प्लेट प्लॉट करूंगा। तो मैं स्केल क्या पकड़ के चल रहा हूं कि मेरा जो वाई एक्सिस पे एक सेंटीमीटर है वो कितने लीटर के पानी के बराबर है, दस लीटर पानी के बराबर है। तो देखो जीरो से मैं चालू करता हूँ, जीरो से यहाँ तक कितना आता है मेरा, वन सेंटीमीटर आता है। तो जीरो में दस ऐड करते जाओ अब हमेशा, कि दस का मल्टीपल अपने को बोलते जाना है। तो जीरो, जीरो के बाद दस यहाँ पर आएगा तो ये दस हो जाएगा, फिर ये आ जाएगा, इसके बाद एक सेंटीमीटर पे आ जाएगा ट्वेंटी आ जाएगा, उसके बाद आ जाएगा थर्टी, उसके बाद आ जाएगा फोर्टी, उसके बाद फिफ्टी, सिक्सटी और सेवेंटी। देखो अपना इसमें सबसे ज़्यादा नंबर क्या है, सिक्सटी है, तो हम एक नंबर ज़्यादा पकड़ के चलते हैं। तो मैंने यहाँ कहाँ तक पकड़ लिया अपना, सेवेंटी तक पकड़ लिया, ठीक है। तो मैं अपना कहाँ तक पकड़ लिया, सेवेंटी तक पकड़ लिया, ठीक है। अब उसके बाद हम क्या करेंगे, अब हम अपना Bar Graph ड्रॉ करेंगे। सबसे पहले तो आपको अपना ये देखना है टेबल कि ये जो नेम है हम उसे एक्स एक्सिस पे प्लॉट करेंगे और जो वाई है उसे हम करेंगे वाई एक्सिस पे प्लॉट करेंगे और देखेंगे कि कौन सा मल्टीपल पे आ रहा है। तो देखो ये सब टेन के टेबल में आते हैं, तो हम क्या कर लेंगे, टेन का टेबल पकड़ लेंगे कि on Y axis one centimetre is equal to ten litres of water, ठीक है। वो हमने कर लिया, तो हमने उसके बिहाफ पे क्या कर लिया, यहाँ पर टेन का मल्टीपल लिख लिया। देखो जीरो से टेन लीटर, तो टेन टेन का डिफरेंस लेना पड़ेगा क्योंकि हमने स्केल को टेन लीटर पकड़ा है। तो यहाँ पर zero, ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy ऐसे आ जाएगा, ठीक है। I hope आपको ये समझा रहेगा। अब हमारा क्या मोटिव है कि हम अभी अपना ये Bar Graph प्लॉट करते हैं। तो रमेश कितना पानी यूज कर रहा है, थर्टी लीटर पानी यूज कर रहा है। तो रमेश ने कितना पानी यूज किया है, थर्टी लीटर पानी यूज़ किया है, ठीक है। तो रमेश ने थर्टी लीटर पानी यूज़ किया तो कहाँ आ जाएगा रमेश का ग्राफ? देखो यहाँ से चालू करोगे ये टेन, ट्वेंटी और थर्टी। तो आप क्या करो, पेंसिल पकड़ो और अपना ये जो है यहाँ से लेके यहाँ तक थर्टी तक ड्रॉ कर लो। ये यहाँ से यहाँ तक थर्टी तक ड्रॉ करके ये अपना ये क्या हो जाएगा, थर्टी लीटर का हो जाएगा। ये कितना लीटर का हो जाएगा, ये हो जाएगा थर्टी लीटर का, ठीक है। उसके बाद अपना शोभा ने कितना लीटर यूज किया है, सिक्सटी लीटर। तो सिक्सटी लीटर अपना कहाँ जा रहा है, देखो थर्टी तो यहाँ हो जाएगा, थर्टी फोर्टी फिफ्टी सिक्सटी, मतलब यहाँ तक आ जाएगा। तो आप यहाँ पर पेंसिल पकड़ लो अपना पट्टी रख के, ये शोभा का भी कहाँ तक आ जाएगा अपना सिक्सटी लीटर तक का। तो इसको भी यहाँ पर ऐसे रख के अब इसे भी आप प्लॉट कर लो, ठीक है। ये भी क्या हो जाएगा, प्लॉट हो जाएगा यहाँ पर। ये देखो ये भी हमने क्या कर लिया, प्लॉट कर लिया, ठीक है। उसके बाद हमारा किसका प्लॉट करने का, आयुब। आयुब ने कितना पानी यूज किया है उसके फैमिली ने, फोर्टी लीटर। तो फोर्टी कहाँ तक आ रहा है अपना, ये देखो टेन ट्वेंटी थर्टी फोर्टी, ये देखो ये फोर्टी का यहाँ पर आ रहा है। तो हम इसका भी प्लॉट कर लेते हैं फटाक से। तो आयुब ने कितना पानी यूज़ किया है, ये लोग ने फोर्टी लीटर पानी यूज़ किया है, ठीक है। तो ये कहाँ पर तक आ जाएगा, ये आ जाएगा अपना फोर्टी तक। तो ये फोर्टी यहाँ तक आ रही है, तो ये क्या आ गया अपना फोर्टी लीटर्स ऑफ वाटर। तो आप इसे भी ड्रॉ करके ऐसे बता दो। तो ये देखो ये मैंने फोर्टी लीटर का किया। उसके बाद जूली ने कितना यूज़ किया है वाटर, जूली की फैमिली ने कितना वाटर यूज़ किया है, फिफ्टी लीटर। तो फिफ्टी कहाँ आ रहा है अपना, ये फोर्टी हो गया, तो इसके एक और दस ऐड हो जाएगा, मतलब यहाँ पर आ जाएगा। तो ये जूली का भी हम ड्रॉ कर लेते हैं, उनके फैमिली का भी। तो ये देखो हमने अच्छे से ड्रॉ कर लिया। तो ये कितना लीटर हो गया अपना, फिफ्टी लीटर, ठीक है। और लास्ट का कौन है अपना, राहुल है। राहुल के फैमिली ने कितना लीटर किया है, फिफ्टी फाइव लीटर। तो देखो तो ये सिक्सटी और फिफ्टी, सिक्सटी और फिफ्टी के बीच में देखो ये जो अपना, अगर मैं इसको जूम करके आपको बताऊं अच्छे से, तो जो अपने ग्राफ होता है ना ग्राफ, ये जो ग्राफ में बीच में कितने कितने लाइन होते हैं, एक एक सेंटी, ये जो एक सेंटीमीटर में कितने सब लाइन होते हैं, दस लाइन होते हैं। तो ये देखो मतलब ये कहाँ, ये जीरो, इधर फिफ्टी आ गया तो एक ड्रॉ करूंगा तो fifty one, fifty two, fifty three, fifty four, fifty five, fifty five मतलब पांच डैश आ जाएंगे, फिर fifty six, fifty seven, fifty eight, fifty nine और सिक्सटी। तो ठीक है, तो आप अपने को क्या ड्रॉ करना है, फिफ्टी ड्रॉ करना है। तो हमें फिफ्टी ड्रॉ करना है तो क्या करना पड़ेगा हमें, फिफ्टी ड्रॉ करने के लिए सिक्सटी और फिफ्टी फाइव के एकदम बीचों बीच लेना पड़ेगा। कि, कि, कहाँ पर लेना पड़ेगा हमें, फिफ्टी और सिक्सटी के बीच में। फिफ्टी और सिक्सटी के बीच में कहाँ पर आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा। और ये भी सेम है, हम यहाँ पर लिख लेते हैं। तो ये देखो ये हमारा एकदम बीचों बीच आ गया। अब इसे भी आप अच्छे से प्लॉट कर दो। तो देखो ये हमने अच्छे से अपना Bar Graph को अच्छे से ड्रॉ कर लिया है।
आई होप आपको समझा रहेगा। आपको सबसे पहले एक क्वेश्चन दिया गया रहेगा और नीचे उसके डेटा दिए गए रहेंगे। आपको इसके बिहाफ पे आपको क्या करना है, Bar Graph ड्रॉ करना है। तो सबसे पहले अपना क्या होता है कि हम एक्स एक्सिस बना लेंगे, वाई एक्सिस बना लेंगे और ओरिजिन बना लेंगे। अब देखेंगे जो नेम होता है उसे हम एक्स एक्सिस पे ड्रॉ करेंगे। तो नेम लिख के जिसका जिसका नाम है मैं एक एक सेंटीमीटर का गैप देके, जैसे जीरो से एक सेंटीमीटर का गैप देके जूली लिख लिया, अरे रमेश लिख लिया, उसका एक सेंटीमीटर का गैप देके जो भी नाम था वो लिख लिया। तो ऐसे सबका नाम लिख लो। अब आप वाई एक्सिस ड्रॉ करने की बारी आई, तो वाई एक्सिस में क्या करने का है, अपने को देखा है कि डेटा किस हिसाब, हिसाब से प्रोवाइड किया गया है अपने को। तो देख लिया हम डेटा जिस हिसाब से प्रोवाइड किया गया है, हाँ भाई ये सब टेन के मल्टीपल में आ रहे हैं, तो हम क्या पकड़ के चलेंगे, one centimetre is equal to ten litres of water. तो मैं, मेरा मतलब एक सेंटीमीटर कितने लीटर के वाटर के डिनोट कर रहा है, दस लीटर वाटर को कर रहा है। तो मैंने देखो ज़्यादा हाईएस्ट कितना है यहाँ पर सिक्सटी है, तो मैं और दस लीटर एक्स्ट्रा पकड़ के चलता हूँ तो सेवेंटी। तो अब, अब जो जो दिया गया उस हिसाब से आप प्लॉट करते जाओ। तो देखो मैंने पहले थर्टी लीटर ड्रॉ कर लिया, फिर सिक्सटी लीटर ड्रॉ कर लिया बराबर, फिर उसके बाद फोर्टी लीटर ड्रॉ कर लिया, फिर फिफ्टी, फिर फिफ्टी फाइव। ठीक है, फिफ्टी फाइव में इसमें एक ट्रिक था कि ये दोनों के बीच में आएगा। क्यों? क्योंकि अपना जो वन सेंटीमीटर होता है वो कितने सब लाइन से बना रहता है, बीच बीच के दस लाइन से बना रहता है। तो अगर मेरे को फिफ्टी वन बोलना रहता तो क्या करता मैं फिफ्टी के ऊपर एक जो छोटी सी लाइन होती है वहाँ ड्रॉ करूंगा। फिफ्टी फाइव मतलब क्या है, फिफ्टी तक आके और ये छोटे छोटे पांच लाइन ड्रॉ करोगे आप। ठीक है, आई होप आपको क्वेश्चन नंबर वन अच्छे से समझा रहेगा। अब हम क्वेश्चन नंबर टू देख लेते हैं। ये था क्वेश्चन नंबर अपना वन। ठीक है, अब हम क्वेश्चन नंबर टू लिखते हैं फटाक से। तो क्वेश्चन नंबर टू हमें पूछा गया है, इसमें ही अपना ये practice set अपना ये क्या था नाइनटीन में क्वेश्चन नंबर टू हम सॉल्व कर लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर टू में हमें बोला गया है, क्वेश्चन नंबर टू हमें बोला गया है the name and numbers of animals in a certain zoo, zoo are given below. Use the data to make a bar graph. ठीक है, तो अपने को देखो इसमें भी क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि आपको कुछ डेटा दिया गया है। क्या दिया गया है, नेम ऑफ एनिमल दिया गया है और वो जू में वो एनिमल के कितने क्वांटिटी है। तो चलो मैं डेटा लिख लेता हूँ फटाफट। तो अपना जो ये सबसे पहला रो दिया गया है वो किसका दिया गया है, एनिमल्स, और उसके नीचे वाला रो क्या दिया गया है, नंबर्स, मतलब उस एनिमल की कितनी क्वांटिटी है। तो सबसे पहले डियर है, उसके बाद क्या है, टाइगर है, उसके बाद क्या है, मंकी है, उसके बाद क्या है, रैबिट है, उसके बाद क्या है, पिकॉक है, पिकॉक। तो टाइगर की कितनी, डियर की कितनी क्वांटिटी है अपने इधर? ट्वेंटी अपने जू में। टाइगर की कितनी क्वांटिटी है? फोर। मंकी की कितनी क्वांटिटी है? ट्वेल्व। रैबिट की कितनी क्वांटिटी है? सिक्सटीन। और ये किसकी, इसकी कितनी क्वांटिटी है? मतलब लास्ट का पिकॉक की क्वांटिटी कितनी है? एट। तो अपने को क्या करने का है, इसका भी हमें क्या ड्रॉ करना है? Bar Graph ड्रॉ करना है। तो चलो सबसे फिर ये भी हम सेम जो पहला वाला क्वेश्चन सॉल्व किए उसी हिसाब से इसे भी हम अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। तो देखो सबसे पहले तो हमें जैसे ये Bar Graph बनाने का रहता है तो सबसे पहले हमारा क्या आ, काम करना पड़ेगा, हमें एक तो वाई एक्सिस ड्रॉ करना पड़ेगा, एक वाई एक्सिस ड्रॉ करना पड़ेगा और एक एक्स एक्सिस ड्रॉ करना पड़ेगा। तो हम चलो वाई एक्सिस और एक्स एक्सिस ड्रॉ कर लेते हैं। तो ये लो हम अपना वाई एक्सिस एक्स एक्सिस पहले ड्रॉ कर लेते हैं। ये था अपना एक्स एक्सिस, तो मैं एक्स एक्सिस को ड्रॉ कर लेता हूँ। फिर यहाँ पर मैं क्या ड्रॉ कर लेता हूँ, वाई एक्सिस। तो एक लाइन छोड़ के मैं क्या ड्रॉ कर लेता हूँ, वाई एक्सिस। ठीक है, ये मैंने देखो वाई एक्सिस भी अच्छे से ड्रॉ कर लिया। अब अपना क्या काम होता है, अब हम अपना सबसे पहले इसको ये कर लेते हैं, ओरिजिन दे लेते हैं। यहाँ पर क्या होता है, सेंटर होता है ना दोनों का, क्योंकि यहाँ से स्टार्ट हो रहा है एक्स एक्सिस भी और वाई एक्सिस भी। अब अब देखो अपने को ड्रॉ क्या करने का है, तो इसमें क्या डेटा दिया गया ड्रॉ करने के लिए, एक तो एनिमल दिया गया और एक नंबर दिए गए हैं। तो हम एनिमल को किस पर ड्रॉ करेंगे, एक्स एक्सिस पर ड्रॉ करेंगे, और उसकी जो भी क्वांटिटी है वो कहाँ पर ड्रॉ करेंगे, वाई एक्सिस पे। कभी भी देखो जो पहला कॉलम होता है, जो सॉरी जो पहला रो होता है उसे हम एक्स एक्सिस पे ड्रॉ करते हैं, और जो क्वांटिटी दी दी गई रहती है उसे हम किस पे ड्रॉ करेंगे, कभी भी वाई एक्सिस पे ड्रॉ करेंगे। ठीक है, तो चलो हम ड्रॉ कर लेते हैं फटाक से। तो एक्स एक्सिस पे क्या बोला गया है हमें, एनिमल्स ना, तो आप क्या कर लो यहाँ पर अच्छे से ऐसे ब्रैकेट बना के एनिमल्स लिख लो। ठीक है, यहाँ पर क्या लिख लो आप, एनिमल्स लिख लो। मैं इसको थोड़ा जूम कर देता हूँ तो आपको अच्छे से दिखाई देगा। यहाँ पर एनिमल्स लिख लेते हैं। तो सबसे पहले एनिमल क्या बोला गया है हमें, डियर। तो आप एक जो ये एक सेंटीमीटर छोड़ के यहाँ पर डियर लिख लो। तो पहला एनिमल क्या है हमें, डियर दिया गया है, तो यहाँ पर मैं डियर लिख लेता हूँ। फिर वापस एक सेंटीमीटर छोड़ के क्या दूसरा एनिमल है अपना, टाइगर है, तो मैं यहाँ पर क्या लिख लेता हूँ, टाइगर। वापस एक सेंटीमीटर छोड़ के क्या दिया गया है अपने को, मंकी। फिर मंकी लिख लेता हूँ। फिर वापस एक सेंटीमीटर छोड़ के क्या दिया गया है अपने को, रैबिट, तो मैं रैबिट लिख लेता हूँ। ठीक है, फिर वापस एक सेंटीमीटर छोड़ के क्या दिया गया है, पीकॉक, तो मैं यहाँ पर क्या लिख लेता हूँ, पीकॉक लिख लेता हूँ। तो देखो मेरे जितने भी एनिमल्स थे मैंने उसके नाम लिख लिए गए, लिख लिए हैं किस पे, अपने एक्स एक्सिस पे, और यहाँ पर डिनोट कर दिया हूँ कि ये एनिमल्स का डेटा है। अब उसके बाद हम क्या करेंगे, अपना वाई एक्सिस को ड्रॉ करेंगे। तो वाई एक्सिस को ड्रॉ करने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना पड़ता है, स्केल देखना पड़ता है कि मैं एक सेंटीमीटर को कितना क्वांटिटी पकड़ूंगा। तो यहाँ पर देखो सब किस, सब किसके टेबल के दिख रहे हैं आपको, फोर के टेबल के दिख रहे हैं। देखो ना ट्वेंटी भी फोर के टेबल में आता है, फोर भी, फोर तो फोर के टेबल में आता है, ये ट्वेल्व भी आता है, सिक्सटीन भी आता है। तो ये सब में कॉमन क्या दिखा हमें, फोर का टेबल दिखा। तो मैं इससे क्या पता चलता है मेरे को कि मैं अपना जो वाई एक्सिस है उसका वन सेंटीमीटर किसके कितने एनिमल के बराबर पकड़ लूंगा, फोर एनिमल्स के बराबर। तो हम चलो अपना स्केल भी लिख लेते हैं फटाक से। तो यहाँ पर आप स्केल लिख लो, स्केल On y axis one centimetre कितने एनिमल के बराबर हुआ? चार animals. One centimetre is equal to four animals. तो इसके बिहाफ पे हम क्या ड्रॉ कर लेंगे? वाई एक्सिस को ड्रॉ कर लेंगे। चलो हम अपना वाई एक्सिस को भी फटाफट ड्रॉ कर लेते हैं। तो अपना वाई एक्सिस पे क्या, किसका टेबल आना चाहिए? वाई एक्सिस पे फोर का आना चाहिए। तो जीरो से यहाँ तक फोर, फिर eight, four one four, four two eight, four two twelve, four four ज़ा सिक्सटीन, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर। मैं ट्वेंटी फोर तक क्यों ड्रॉ किया? क्योंकि यहाँ पर हाईएस्ट क्वांटिटी कितना है? ट्वेंटी है। तो ट्वेंटी से एक ज़्यादा क्वांटिटी को मैं ड्रॉ कर लूँगा, मतलब ट्वेंटी फोर तक ड्रॉ करके छोड़ दूंगा। अब ये पूरा मत लिखते बैठ जाना, ठीक है, जहाँ तक अपने को रिक्वायर है वहाँ तक ही लिखना है, ठीक है। तो मेरा ट्वेंटी तक डेटा दिया गया है, तो चलो मैं एक नंबर ज़्यादा पकड़ लेता हूँ। तो मैं कहाँ तक लिख लिया? ट्वेंटी फोर तक लिख लिया। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, हम अपना ग्राफ को ड्रॉ करेंगे फटाफट। तो देखो सबसे पहले हमें क्या दिया गया है? डियर दिया गया है। डियर की क्वांटिटी कितनी दी गई है अपने को? ट्वेंटी ड्रॉ करने की है। चलो मैं इसे भी फटाक से ड्रॉ जूम कर लेता हूँ और आपको दिखाता हूँ ड्रॉ करके। तो अपना ट्वेंटी कहाँ तक आ रहा है? फोर, एट, ट्वेल्व, सिक्सटीन और ट्वेंटी। डियर कहाँ तक आएगा अपना? ट्वेंटी तक आएगा। तो ये कहाँ तक ड्रॉ होगा? पूरा ऊपर तक ड्रॉ होगा ये। ये देखो मैंने डियर की क्वांटिटी कितनी ड्रॉ कर ली है? ट्वेंटी। तो अब इसे हम ड्रॉ कर लिए। तो यहाँ पर आप इसको अच्छे से ये लाइनिंग दे दो, ठीक है। ये देखो मैंने कितना क्वांटिटी ड्रॉ किया, ट्वेंटी क्वांटिटी को ड्रॉ कर लिया, ठीक है। ये अपना ट्वेंटी हो गया, ठीक है। उसके सेकंड नंबर पे क्या दिया गया अपने को? टाइगर ड्रॉ करना है। टाइगर कितना ड्रॉ करना है अपने को? फोर। तो अपना फोर कहाँ तक आ रहा है? ये देखो केवल यहाँ से यहाँ तक ही आ रहा है। तो फोर को कितना ड्रॉ करोगे आप? इसको यहाँ यहाँ तक ही ड्रॉ कर लेंगे। ये ये अपना फोर, ये अपना क्या हो गया? फोर। उसके बाद क्या दिया है हमें? मंकी। मंकी कितना है? ट्वेल्व है। ट्वेल्व कहाँ आ रहा है अपना? ट्वेल्व देखो ये four one the four, four two Z, four two the twelve, यहाँ ट्वेल्व आ रहा है अपना। चलो हम ट्वेल्व को भी ड्रॉ कर लेते हैं। ये देखो मैंने क्या ड्रॉ कर लिया? ट्वेल्व तक मंकी को ड्रॉ कर लिया। उसके बाद रैबिट कितना दिया गया है हमें? रैबिट दिया गया है सिक्सटीन। रैबिट कितना दिया गया है? सिक्सटीन। चलो मैं रैबिट को भी ड्रॉ कर लेता हूँ फटाक से। तो रैबिट कितना है मेरा? सिक्सटीन। तो चलो मैं ये देखो ये रैबिट को भी सिक्सटीन तक ड्रॉ कर लेता हूँ, ठीक है। मैंने रैबिट को भी ड्रॉ कर लिया। लास्ट पे क्या दिया है? पीकॉक। पीकॉक की कितनी क्वांटिटी है अपनी? एट ना। तो अपना फोर का टेबल है तो four on the four, four two that, मतलब दो बॉक्स बनेगा। तो ये मैं एट को किसको ड्रॉ कर लिया अपने को? पीकॉक को भी ड्रॉ कर लिया, ठीक है। यही था अपना। और जो अपना ये क्या था, ये किस चीज़ का क्वांटिटी है ना, ये नंबर, ये क्या है? क्वांटिटी है। तो यहाँ बाजू में क्या लिख लोगे? Number ऑफ एनिमल्स, ठीक है, ये क्या है, नंबर ऑफ एनिमल्स है। आई होप आपको ये क्वेश्चन नंबर टू भी अच्छे से समझा रहेगा, ठीक है। ये था अपना क्वेश्चन नंबर टू, जिसमें अपने को एक, अ, एनिमल्स के नाम दिए गए हैं और उसके क्वांटिटी दिए, नंबर्स दिए गए हैं। तो आपको उसका भी क्या बनाने बोला गया था, Bar Graph बनाने बोला गया था। तो हमने क्या किया, एक्स एक्सिस लिया और फिर ये वाई एक्सिस लिया और उसमें हमने एक्स एक्सिस पे एनिमल ड्रॉ कर लिया और वाई एक्सिस पे उसकी क्वांटिटी कितनी है, मतलब कितने नंबर ऑफ एनिमल है। तो ये डायग्राम देख के मैं क्या बता सकता हूँ, हाँ डियर दिख रहा है मेरे को, मैं यहाँ पर देख लूँगा, हाँ भाई एनिमल है, एनिमल क्या है मेरा, डियर है, तो इसकी क्वांटिटी मैं देख लूँगा, हाँ भाई ये वाई एक्सिस क्या दिखा रहा है, नंबर ऑफ एनिमल को डिनोट कर रहा है। मैं स्केल पढ़ लूँगा, हाँ वन सेंटीमीटर का मतलब कितना एनिमल हो रहा है, फोर, तो मैं पता लगा लूँगा कि ये कहाँ तक आया है, ट्वेंटी तक आया है। तो मतलब डियर कितने प्रेजेंट है, ट्वेंटी, टाइगर केवल कितने, चार ही प्रेजेंट है, मंकी कितना प्रेजेंट है, बारह, रैबिट कितना प्रेजेंट है, सिक्सटीन, और ये पिकॉक कितना प्रेजेंट है, एट प्रेजेंट है, ठीक है। ये अपना था क्वेश्चन नंबर टू। आई होप आपको क्वेश्चन नंबर टू भी एकदम अच्छे से समझा रहेगा। अब हम अपना क्वेश्चन नंबर थ्री देख लेते हैं, ठीक है। अब हम अपना क्वेश्चन नंबर थ्री को देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थ्री हमें बोला गया है, question number three, the table below gives, ठीक है मैं इसको लिख लेता हूँ फटाक से, table gives the number of students who took part in the various items of the talent, ठीक है, show as part of the annual school gathering, make a bar graph to show this data, ठीक है। तो अपने को क्या दिया गया है कि बताया गया है कि the table given the number of students, कुछ नंबर ऑफ स्टूडेंट दिए गए हैं, ठीक है, उनके नंबर दिए गए। क्या किया उन लोग ने, उन लोग ने take parts in the talent show, talent show in कहाँ पर, एनुअल स्कूल फंक्शन। तो उनके स्कूल में कोई एनुअल स्कूल फंक्शन था तो उन्होंने उसमें भाग लिया है। तो अपने को पूछा गया है कि हर अलग-अलग मतलब कंपटीशन होता है, जैसे डांसिंग में कितने लोगों ने पार्ट किया है, उसके बाद ड्रामा में कितना पार्ट किया लिए लोग ने पार्ट लिया है, वो सबका अपने को डेटा दिया गया है। तो अपने को उसका ग्राफ ड्रॉ करने का है। तो चलो क्या क्या डेटा प्रोवाइड किया गया है वो लिख लेता हूँ मैं फटाक से। तो एक तो दिया गया प्रोग्राम्स, मतलब कौन कौन सा कंपटीशन हुआ उधर एनुअल फंक्शन में। तो एक तो प्रोग्राम में क्या क्या था, सबसे पहले ड्रामा था, ड्रामा, उसके बाद डांस हुआ, उसके बाद वो, वोकल म्यूजिक हुआ, उसके बाद इंस्ट्रूमेंट म्यूजिक हुआ, इंस्ट्रूमेंट, इंस्ट्रूमेंटल म्यूजिक, उसके बाद वन एक्ट प्ले, ठीक है। लास्ट का क्या था अपना, वन एक्ट प्ले हुआ। तो देखो, और इसमें क्या था, नंबर ऑफ स्टूडेंट कितने लोग ने कौन ये किया है, भाग लिया है, नंबर ऑफ स्टूडेंट कितने लोग ने उसमें ये लिया, भाग लिया है। तो ड्रामा में कितने लोग ने भाग लिया था, 24। डांस में कितने लोग ने भाग लिया, 40 लोग ने। वॉइस में कितना लिया, वोकल म्यूजिक में कितना लिया है, 16 लोग ने लिया है। इंस्ट्रूमेंट में भी कितना लोग ने भाग लिया है, 8 लोग ने। और ये वन एक्ट प्ले में भी कितने लोग ने अपना ये लिया है, भाग लिया है, टोटल अपना फोर लोग ने भाग लिया है, ठीक है। तो चलो हम देख लेते हैं। तो हमें इसका भी क्या बनाने का है, Bar Graph बनाने का पहले के जैसा। तो चलो हम सेम भी प्रोसेस इसमें भी क्या करते हैं, अपनाते हैं। तो सबसे पहले देखो, हम तो डायग्राम देख लिए, मतलब सॉरी अपना डेटा देख लिए कि भाई ये अपने को प्रोग्राम्स दिए गए, मतलब प्रोग्राम के नाम दिए गए हैं और वो प्रोग्राम में कितने लोग ने, कितने स्टूडेंट ने उसमें भाग लिया गया है, वो दिए गया, गया है। तो सबसे पहले ड्रामा में कितने लोग ने भाग लिया है, 24 लोग ने लिया है। तो हम क्या करेंगे अपना, चलो फटाक से ड्रॉ कर लेते हैं अपना Bar Graph. तो सबसे पहले तो हमें अपने Bar Graph में क्या ड्रॉ करना पड़ता है, एक तो वाई एक्सिस और एक एक्स एक्सिस। तो जो सीधी लाइन होती है इसे हम क्या बोलते हैं, वाई एक्सिस। तो चलो मैं वाई एक्सिस को ड्रॉ कर लूँ। ये था मेरा वाई एक्सिस और ये जो ये नीचे वाली लाइन होती है इसे क्या बोलते हैं हम, एक्स एक्सिस। ये मेरा एक्स एक्सिस और ये मेरा वाई एक्सिस, ठीक है। अब मैंने अब एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस को अच्छे से ड्रॉ कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, फटाफट से अपना Bar Graph बना लेते हैं। तो चलो हम अब देख के क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं फटाफट। तो जो नंबर प्रोग्राम्स के नाम है कहाँ पर आएगा, अपना एक्स एक्सिस पे आ जाएगा, और जो नंबर ऑफ स्टूडेंट है कहाँ पर आ जाएगा, वाई एक्सिस पे आ जाएगा। तो चलो हम प्रोग्राम्स के नाम लिख लेते हैं फटाक से। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, नेम ऑफ द प्रोग्राम्स, ठीक है, नेम ऑफ द प्रोग्राम्स, ठीक है। तो देखो सबसे पहले प्रोग्राम क्या होता है, ड्रामा। तो एक लाइन छोड़ के मैं क्या लिखूंगा, ड्रामा। फटाक से मैं लिख लेता हूँ आपको दिखा दिखा के। ये देखो ये क्या, पहला क्या आएगा, ड्रामा। फिर एक लाइन छोड़ के क्या उन्होंने भाग लिया था बच्चे लोग ने, डांस में लिया, तो डांस का है सेकंड नंबर पे। थर्ड नंबर पे क्या था, वोकल म्यूजिक, वोकल म्यूजिक। फिर एक लाइन छोड़ के क्या था, वोकल म्यूजिक के बाद इंस्ट्रूमेंटल म्यूजिक, इंस्ट्रूमेंटल म्यूजिक। उसके बाद क्या लास्ट का भाग में लिया था, one act play, one act play. तो देखो ये सब में लोगों ने ये किया था, भाग लिया था। तो चलो हमने ये भी ड्रॉ कर लिया। अब हमें क्या ड्रॉ करना है, वाई एक्सिस ड्रॉ करना है। तो वाई एक्सिस में देखो अभी इसमें सब में कॉमन क्या दिख रहा है आपको, देखो 24, 40, 16, 8 और 4, ये सभी किसके टेबल में जाते हैं, 4 के टेबल में जाते हैं। तो हम वाई एक्सिस में क्या पकड़ेंगे, ऑन, पहले लिख लो आप स्केल On Y axis one centimetre कितने के बराबर हो रहा है? फोर स्टूडेंट के, क्योंकि ये सब किसके टेबल में जा रहे हैं? फोर के टेबल में जा रहे हैं। तो हम क्या पकड़ेंगे? On Y axis one centimetre is equal to how many students? Four students के बराबर है, ठीक है ना। फोर नंबर ऑफ स्टूडेंट्स किसके बराबर है? फोर नंबर ऑफ स्टूडेंट्स के बराबर है। तो चलो हम वाई एक्सिस को भी फटाक से प्लॉट कर लेते हैं। तो ये अपना जीरो होता है, जीरो के बाद अपने को क्या करना पड़ेगा? फोर का टेबल लिखना पड़ेगा। फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, फोर टू ज़ा ट्वेल्व, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर, फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी एट, फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी एट, फोर एट ज़ा थर्टी टू, फोर नाइन ज़ा थर्टी सिक्स, फोर टेन ज़ा फोर्टी और इलेवन ज़ा फोर्टी फोर। क्यों मैं फोर्टी फोर तक लिखा? यहाँ पर सबसे हाईएस्ट नंबर क्या दिख रहा है आपको? फोर्टी दिख रहा है। तो उससे मैं एक नंबर ज़्यादा लिख लूँगा, तो उससे एक नंबर ज़्यादा क्या आ जाएगा अपना? फोर्टी फोर आ जाएगा। अब चलो हम फटाफट इसको, और ये क्या चीज़ डिनोट कर रहा है? नंबर ऑफ स्टूडेंट को। तो मैं यहाँ पर ऐसे ब्रैकेट लगा के नंबर ऑफ स्टूडेंट को लिख लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, ठीक है। तो हम सबसे पहले क्या दिया? ट्वेंटी फोर स्टूडेंट दिया गया है। तो हम क्या करेंगे? ट्वेंटी फोर स्टूडेंट को लिख लेते हैं। तो सबसे पहले क्या था? ड्रामा था। तो ड्रामा में कितने बच्चे लोग ने भाग लिया? ट्वेंटी फोर। तो मेरा ट्वेंटी फोर कहाँ पर आ रहा है? यहाँ पर आ रहा है। तो मैं क्या कर लूँगा, यहाँ पर इसे ट्वेंटी फोर लिख लेता हूँ। देखिए इसके बराबर हुआ मेरे ट्वेंटी फोर स्टूडेंट के बराबर हुआ। इसमें ड्रामा में। उसके डांस में कितने लोग ने भाग लिया? फोर्टी। उसके बाद डांस में कितने लोग ने भाग लिया? फोर्टी लोग ने भाग लिया। तो फोर्टी कहाँ तक आ रहा है मेरा? यहाँ आ रहा है। तो ये मैं क्या कर लूँगा, इसको फोर्टी तक प्लॉट कर लूँगा। तो डांस में कितने लोग ने भाग लिया है? फोर्टी स्टूडेंट ने भाग लिया है। तो मेरा फोर्टी कहाँ आ रहा है? यहाँ पर आ रहा है। तो मैं देखो, मैं फोर्टी को भी क्या कर लेता हूँ, अच्छे से प्लॉट कर लिया मैंने फोर्टी को। उसके बाद वोकल म्यूजिक में कितने लोग ने भाग लिया? सोलह लोग ने। तो सोलह कहाँ आ रहा है मेरा? सोलह आ रहा है यहाँ पर। तो मैं इसको भी अच्छे से प्लॉट कर लेता हूँ, ठीक है। ये मैंने सिक्सटीन लोग का प्लॉट कर लिया। उसके बाद क्या था मेरा? इंस्ट्रूमेंटल म्यूजिक। तो इंस्ट्रूमेंटल म्यूजिक कहाँ पर आया मेरा? यहाँ पर। उसमें कितने लोग ने पार्टिसिपेट किया? कितने स्टूडेंट ने पार्टिसिपेट किया? एट। तो एट कहाँ पर है मेरा? यहाँ पर एट है। तो चलो मैं इसको भी प्लॉट कर लेता हूँ। मैंने इसे भी प्लॉट कर लिया। और उसके बाद लास्ट का क्या था? One play act. One play act में कितने लोग ने भाग, भाग लिया है? एक ही बच, मतलब एक ही, मतलब कितना? फोर स्टूडेंट। फोर स्टूडेंट मतलब क्या होगा अपना? ये खाली फोर का ही टेबल, मतलब एक ही बॉक्स बनेगा ये। तो ये देखो, ये मैंने बना लिया इसका, ठीक है। ये था अपना किसका Bar Graph, ये अपना जो ये डेटा गिवन था कि एक प्रोग्राम है, एनुअल फंक्शन का प्रोग्राम है और उसमें इतने इतने स्टूडेंट ने भाग लिया है, आप उसका मुझे Bar Graph बना के दिखाइए। तो मैंने फटाक से क्या कर लिया, हमने एक एक्स एक्सिस ड्रॉ किया, वाई एक्सिस ड्रॉ किया। हाँ, ये जो प्रोग्राम है उसे हम किस पे लिख लेंगे, जो प्रोग्राम के नेम है उसे हम लिख लेंगे वाई एक्सिस पे, और सॉरी एक्स एक्सिस पे, और जो, अ, नम, जितने बच्चे लोग ने भाग लिया उस प्रोग्राम में वो हम कहाँ प्लॉट कर देंगे, वाई एक्सिस पे। तो हम उससे क्या, और क्या स्केल क्या देखेंगे हम कि इस समय कॉमन क्या दिख रहा है, फोर का टेबल।
तो हम उसके मतलब क्या पकड़ के चलेंगे, जो अपना ये वन सेंटीमीटर होता है कितने के बराबर है, फोर स्टूडेंट के बराबर है। तो मैं यहाँ पर से क्या लिख लूँगा, फोर का टेबल लिख लूँगा, zero four eight twelve sixteen twenty twenty four twenty eight thirty two thirty six forty और फोर्टी फोर। फोर का टेबल लिखते जाओ और देख लो कि कहाँ कौन सा हाईएस्ट डेटा है अपना, फोर्टी है। तो मैं फोर्टी से एक नंबर ज़्यादा बना लूँगा, मतलब एक टेबल उससे ज़्यादा ले लूँगा। तो फोर्टी से एक टेबल क्या आ जाएगा, फोर्टी फोर आ जाएगा। और उसके बिहाफ पे मैं अच्छे से ड्रॉ कर लूँगा। ट्वेंटी फोर मतलब कहाँ तक आ रहा है मेरा, यहाँ तक। तो देखो ड्रामा में ट्वेंटी फोर लोग ने पार्टिसिपेट किया स्टूडेंट ने, फिर डांस में कितने स्टूडेंट ने पार्टिसिपेट किया, फोर्टी। फिर उसके बाद वोकल म्यूजिक में सिक्सटीन स्टूडेंट ने पार्टिसिपेट किया, इंस्ट्रूमेंट म्यूजिक में एट स्टूडेंट ने पार्टी पार्टिसिपेट किया और वन एक्ट प्ले में फोर स्टूडेंट ने पार्टिसिपेट किया। आई होप आपको क्वेश्चन नंबर थ्री एकदम अच्छे से समझा रहेगा। अब हम क्वेश्चन नंबर फोर देख लेते हैं। अब हम सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर अपना फोर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर में हमें बोला गया है कि the number of customer who came to a juice centre during one week is given in the table. Make two different bar graphs on the on this data on this data as per given scales. ठीक है, तो देखो अपने को इसमें क्या दिया गया है, दो स्केल दिए गए हैं। ठीक है, मतलब ये जो अपने को दो स्केल दिए गए अपने को अलग-अलग दो डायग्राम ड्रॉ करने का है। तो पहला स्केल में क्या बोला गया है, स्केल वन बोल रहा है अपने को कि ऑन वाई एक्सिस वन सेंटीमीटर कितने बराबर है, वन सेंटीमीटर कितने कस्टमर के बराबर है, फाइव कस्टमर के बराबर है। ये आपको पहला Bar Graph ड्रॉ करने का है। और इसे में स्केल टू भी ड्रॉ करना है। अलग Bar Graph किसका ड्रॉ करने का है, ऑन वाई एक्सिस वन सेंटीमीटर कितने के बराबर है, कस्टमर के बराबर है, टेन कस्टमर के बराबर है। ठीक है, तो अपने को ये वाले क्वेश्चन नंबर फोर में मालूम है अपने को दो Bar Graph ड्रॉ करना गया है, करने का है अलग-अलग स्केल के हिसाब से। तो चलो हम अपना डेटा देख लेते हैं क्या क्या है। तो इसमें क्या दिया है, टाइप्स ऑफ जूस, क्योंकि ये जूस का एक ये है शॉप है ना, जूस का एक सेंटर है। तो types of juice, types of juice सबसे पहले कौन सा जूस है, ऑरेंज जूस, उसके बाद पाइनएप्पल जूस, उसके बाद एप्पल जूस, उसके बाद मैंगो जूस, उसके बाद पोमेग्रेनेट जूस।
ठीक है, ये सब जूस अपने को दिए गए हैं। और उसका क्या दिया गया है, कस्टमर कितने हैं उसके। तो ऑरेंज के कितने कस्टमर क्या है ये, उसके बाद का रो क्या है अपना नंबर ऑफ कस्टमर। ऑरेंज के कितने कस्टमर है 50, पाइनएप्पल के कितने कस्टमर है 30, एप्पल के कितने कस्टमर है 25, मैंगो के कितने कस्टमर है 65 और पोमोग्रेनेट के कितने कस्टमर है 10। तो अपने को क्या दिया गया है कि नंबर ऑफ कस्टमर दिए गए हैं कि ये, ये जूस पीने के लिए इतने इतने कस्टमर आए हैं उस सेंटर में। तो हमने क्या कर लिया, फटाक से वो क्या कर लिया, ड्रॉ करना है हमें। लेकिन इसमें एक ये है कि आपको ये सेम Bar Graph को दो अलग-अलग स्केल के हिसाब से ड्रॉ करना है। तो सबसे पहले हम कौन से स्केल के हिसाब से ड्रॉ कर लेते हैं अपना, ऑन वाई एक्सिस 1 सेंटीमीटर कितने कस्टमर के बराबर है, 5। तो चलो हम फटाक से अपना एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस लिख लेते हैं। तो अपना ये जो एकदम स्ट्रेट लाइन होती है इसे हम क्या बोलते हैं, वाई एक्सिस। तो मैं देखो यहाँ पर फटाक से अपना वाई एक्सिस ड्रॉ कर लेते हैं हम। ये हमने वाई एक्सिस ड्रॉ कर लिया और यहाँ पर हम क्या कर ड्रॉ कर लेंगे, एक्स एक्सिस। ठीक है, हमने एक ड्रॉ कर लिया एक्स एक्सिस और ड्रॉ कर लिया वाई एक्सिस। फटाक से इसको नेमिंग कर लेते हैं। ये अपना हो गया एक्स एक्सिस, ये हो गया अपना ओरिजिन और ये हो गया अपना वाई एक्सिस। ठीक है, अब सबसे पहले अपने को क्या दिया है, स्केल देखो ऑलरेडी गिवन है। तो स्केल क्या बोलता है अपने को, scale on Y axis 1 centimetre कितने के बराबर है, 1 centimetre is equal to how many customer, 5 customer के बराबर है, 5 कस्टमर। ठीक है, तो हम इसको अच्छे से सॉल्व कर लेते हैं। तो अभी क्या दिया है, पहला क्या है, एक्स एक्सिस पे क्या प्लॉट करेंगे हम, टाइप्स ऑफ जूस, और वाई एक्सिस पे क्या ड्रॉ करेंगे हम, नंबर ऑफ कस्टमर्स। तो यहाँ पर हम क्या लिख लेते हैं, टाइप्स ऑफ जूस। ठीक है, अब इसमें पहला क्या है, ऑरेंज। तो पहला जूस क्या है अपना ऑरेंज, फिर सेकंड क्या है, पाइनएप्पल। तो एक लाइन छोड़ के हम क्या लिख लेंगे, पाइनएप्पल। उसके बाद एक लाइन छोड़ के क्या है अपने लिखेंगे एप्पल। उसके बाद एक लाइन छोड़ के क्या लिखेंगे हम, मैंगो। और उसके बाद लास्ट का क्या है अपना, पोमोग्रेनेट। ठीक है, ये थे अपने जूस। अब उसके कस्टमर दिए गए, तो अपने को ऑलरेडी स्केल गिवन ही है इसमें। ठीक है, लेकिन हम सबसे पहले एक्स एक्स पहले स्केल 1 का Bar Graph ड्रॉ कर लेंगे, फिर उसके अगले पेज में क्या कर लेंगे हम, ये वाला स्केल ड्रॉ कर लेंगे, क्योंकि इसमें अपने को बोला गया है कि आपको दो डिफरेंट ग्राफ ड्रॉ करने के हैं। तो ठीक है, तो हम पहले वाले में तो क्या करते हैं, 5 है, मतलब 1 सेंटीमीटर कितने कस्टमर के बराबर है, 5 के। तो 5 के कस्टमर के बराबर है, तो हम किसका टेबल लिखेंगे, 5 का टेबल लिखेंगे। और यहाँ पर देखो सबसे हाईएस्ट नंबर क्या है, 65। तो मैं कहाँ तक लिखूंगा, 70 तक लिखूंगा। तो चलो हम फटाफट 5 का टेबल लिख लेते हैं। तो ये five one the five, ten, fifteen, twenty, twenty five, thirty, thirty five, forty, forty five, fifty, fifty five, sixty, सिक्सटी फाइव और ये अपना लास्ट का सेवेंटी तक। तो देखो हमने फाइव का मल्टीपल लिख लिया है। अब हम फटाक से अपना Bar Graph ड्रॉ करना चालू कर लेते हैं। तो सबसे पहले ऑरेंज कितना है अपना, ऑरेंज का कितना क्वांटिटी, मतलब सॉरी कितने कस्टमर है ऑरेंज जूस पीने वाले टोटल ऑरेंज जूस। और इधर पे आप लिख लो कि क्या चीज़ है, तो लिख लेना यहाँ पर आप ये क्या चीज़ डिनोट कर रहा है, नंबर ऑफ कस्टमर डिनोट कर रहा है। तो यहाँ पर लिख लो आप नंबर ऑफ कस्टमर है ये। अब ऑरेंज के कितने कस्टमर थे अपने, फिफ्टी, तो फिफ्टी कहाँ आ रहा है, यहाँ पर आ रहा है। तो ये हमने ऑरेंज के कितने कस्टमर ड्रॉ कर लिए, फिफ्टी कस्टमर तक ड्रॉ कर लेते हैं हम। ये देखो ये अपने ऑरेंज के कितने कस्टमर हो गए, फिफ्टी। उसके बाद क्या था अपना पाइनएप्पल के कितने हैं, थर्टी, तो थर्टी कहाँ पर आ रहा है अपने, यहाँ पर। तो पाइनएप्पल के कितने हो गए अपने, पाइनएप्पल के कितने हो गए, थर्टी। उसके बाद क्या था अपना एप्पल के ट्वेंटी फाइव, एप्पल के कितने अपने, अपने एप्पल के कितने कस्टमर है एप्पल जूस पीने वाले, ट्वेंटी फाइव। ये देखो ये अपना, ये अपना एप्पल जूस पीने वाले कितने कस्टमर है, ट्वेंटी फाइव। उसके बाद क्या था अपना मैंगो जूस पीने वाले कितने कस्टमर है, सिक्सटी फाइव। तो मैंगो वाले मैंगो जूस पीने वाले कस्टमर कितने हैं अपने, सिक्सटी फाइव। तो ये कहाँ तक आ जाएगा, ये अपना यहाँ तक आ गया। ये अपना कितना आ गया है, मैंगो जूस पीने वाले कस्टमर सिक्सटी फाइव आ गए, ठीक है। और लास्ट का क्या था अपना पोमोग्रेनेट, तो पोमोग्रेनेट के कितने कस्टमर है, टेन। टेन का कहाँ आ जाएगा, यहाँ तक आ जाएगा, ठीक है। ये हमने किसके भी यहाँ पे ड्रॉ किया, स्केल वन के भी यहाँ पे ड्रॉ किया, ठीक है। अब हमें यही सेम का, यही सेम हमें क्या करना है, ये तो हमने स्केल वन ड्रॉ कर लिया, तो हमें क्या बोला है, two different bar graph draw करने हैं। तो ये हमने पहला स्केल के हिसाब से ड्रॉ कर लिया, अब हम क्या करेंगे, स्केल टू के हिसाब से ड्रॉ करेंगे। लेकिन वहां पर क्या करना पड़ेगा हमें कि वन सेंटीमीटर को कितना कस्टमर पकड़ना पड़ेगा, दस कस्टमर के बराबर, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, चलो हम सेकंड वाला भी ड्रॉ कर लेते हैं। तो लिख लेते हैं फटाक से scale on Y axis one centimetre कितने कस्टमर के बराबर होगा अपना, टेन कस्टमर के बराबर हो जाएगा। कौन, वन सेंटीमीटर, ठीक है। तो यहाँ पर हमको किसका टेबल लिखना पड़ेगा, टेन का टेबल लिखना पड़ेगा। तो चलो हम फटाक से अपना वाई एक्सिस और एक्सिस बना, बना लेते हैं। तो सबसे पहले मैंने बना लिया अपना वाई एक्सिस, उसके बाद मैं बना लेता हूँ अपना एक्स एक्सिस। ये क्या हो गया मेरा एक्स एक्सिस और ये हो गया मेरा वाई एक्सिस, ठीक है। अब एक्स एक्सिस में क्या था अपना, आ, क्या था अपना नेम ऑफ द जूसेस, मतलब टाइप्स ऑफ जूसेस। तो मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ टाइप ऑफ जूसेस, ठीक है। और इसका टाइप ऑफ जूसेस में सबसे पहला क्या था अपना ऑरेंज, उसके बाद क्या था अपना पाइनएप्पल, उसके बाद क्या था अपना? एप्पल, उसके बाद कौन सा जूस था अपना? मैंगो, उसके बाद कौन सा जूस था अपना? पोमोग्रेनेट, पोमोग्रेनेट, ठीक है, ये सब अपने जूसेस थे। तो और अपने लेकिन यहाँ पर क्या पकड़ने का, वन सेंटीमीटर को टेन कस्टमर में, तो हम क्या करेंगे, टेन का मल्टीपल लिखेंगे, ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, ठीक है। हाईएस्ट नंबर कितना था अपना, नंबर ऑफ जूसेस, अपने हाईएस्ट जूसेस कितने थे? सिक्सटी फाइव थे। तो सिक्सटी फाइव का हाईएस्ट कितना आ जाएगा, सेवेंटी तक लिख लेंगे। और चलो हम फटाफट प्लॉट कर लेते हैं। और ये, ये क्या चीज़ है, नंबर ऑफ कस्टमर है, तो यहाँ पर लिख लो आप, ये किसको डिनोट करता है, नंबर ऑफ कस्टमर को डिनोट करता है, ठीक है। तो ऑरेंज पीने वाले कितने कस्टमर थे अपने, ऑरेंज पीने वाले अपने थे फिफ्टी कस्टमर, तो फिफ्टी कहाँ आ रहा है, ये रहा अपना फिफ्टी। तो ऑरेंज पीने वाले कहाँ तक आ जाएंगे अपने, ये आ जाएंगे अपने यहाँ फिफ्टी तक। तो चलो हम इसे ड्रॉ कर लेते हैं। ये अपने कितने कस्टमर आ जाएगा, फिफ्टी। उसके बाद अपना क्या था, पाइनएप्पल, पाइनएप्पल वाले कितने कस्टमर थे, थर्टी। तो पाइनएप्पल का कहाँ तक आ जाएगा, नंबर ऑफ कस्टमर थर्टी तक, तो ये यहाँ तक प्लॉट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद एप्पल, एप्पल पीने वाले कितने कस्टमर थे अपने, ट्वेंटी फाइव। तो ट्वेंटी फाइव क्या आएगा, थर्टी, ट्वेंटी और थर्टी के बीच में आएगा, मतलब ये बीचों बीच आएगा इसके। तो चलो मैं इसको यहाँ पर अच्छे से प्लॉट कर लेता हूँ, इसे भी प्लॉट करके हम अच्छे से डिजाइनिंग दे देते हैं। उसके बाद अपना क्या था, उसके बाद हम क्या ड्रॉ करेंगे, मैंगो के लिए। तो मैंगो के लिए अपना क्या था, मैंगो के लिए अपना कितने कस्टमर थे, मैंगो के लिए थे अपने सिक्सटी फाइव कस्टमर। तो सिक्सटी फाइव कहाँ पर आ जाएगा, सिक्सटी और सेवेंटी के बीचों बीच। तो सिक्सटी और सेवेंटी के बीच में बीच यहाँ पर आ जाएगा। तो इसके कितने कस्टमर थे अपने टोटल, सिक्सटी फाइव। तो ये हम इसके भी अच्छे से ड्रॉ कर लेते हैं। तो इसके कितने कस्टमर थे टोटल अपने, सिक्सटी फाइव, जो हमने ड्रॉ कर लिया। और इसके लास्ट का क्या था अपना, पोमोग्रेनेट। तो पोमोग्रेनेट के कितने कस्टमर थे अपने, टेन थे। तो टेन कहाँ तक है, यहाँ तक ही है। तो इसके कितने कस्टमर आ जाएंगे, टेन। तो ये भी हम अच्छे से प्लॉट कर लेते हैं। तो ये कितने कस्टमर हो गए, टेन, ठीक है। ये था अपना question number four. Question number four में हमें क्या बोला गया था कि आपको एक क्वेश्चन दिया गया है कि the member of, the number of customer come into a juice centre during during one week is given in the table, make a two different bar graph. तो आपको एक तो जूस की, जूस का सेंटर डिफरेंट जूसेस है और उसके पीने के लिए इतने इतने कस्टमर आते हैं वीक भर में। तो इसका आपको दो Bar Graph बनाने बोले गए हैं कि एक स्केल आप वन सेंटीमीटर को पाँच कस्टमर के हिसाब से आप Bar Graph बना के दिखाइए और स्केल को आप टेन सेंटीमीटर पकड़ के एक Bar Graph बना के दिखाइए। तो देखो हमने फाइव के, फाइव का जब स्केल पकड़ा तो हमें यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, वाई एक्सिस पे फाइव का मल्टीपल लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो फाइव का मल्टीपल लिखेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, पहला five one the five, ten, fifteen, twenty, twenty five, thirty, thirty five, forty, forty five, fifty, fifty five, sixty, sixty five और सेवेंटी लास्ट का, क्योंकि हाईएस्ट नंबर क्या है सिक्सटी फाइव, तो मैं एक टेबल ज़्यादा ले लूँगा। तो मैं कहाँ तक ले लिया अपना सेवेंटी तक ले लिया, ठीक है। अब हम उसके हिसाब से ड्रॉ करेंगे कि ऑरेंज के फिफ्टी कस्टमर आए थे वीक भर में, तो हमने यहाँ पर तक ड्रॉ कर लिया। उसके बाद पाइनएप्पल के कितने आए थे, थर्टी आए थे। पाइनएप्पल पीने के लिए कितने कस्टमर आए थे, थर्टी, तो ये थर्टी तक ड्रॉ कर लिया। उसके बाद एप्पल का, उसके बाद अपना मैंगो और उसके बाद पोमोग्रेनेट। तो ये था अपना इसके पहला क्वेश्चन, मतलब पहला स्केल का आंसर। और ये सेकंड स्केल का आंसर क्या था कि आपको कहाँ खाली यहाँ पर क्या चेंजेस करना पड़ेगा कि वन सेंटीमीटर अभी फाइव कस्टमर नहीं है, वन सेंटीमीटर अभी कितने कस्टमर है अपने, टोटल टेन कस्टमर के बराबर है। तो मैं यहाँ पर कितने का मल्टीपल लिख लूँगा, अब टेन का मल्टीपल लिखूंगा। तो मैं सबसे पहले कितने कस्टमर थे, फिफ्टी थे मैंगो ऑरेंज पीने वाले, तो मैं फिफ्टी ड्रॉ कर लिया, फिर पाइनएप्पल के लिए ड्रॉ कर लिया, फिर एप्पल के लिए ड्रॉ कर लिया, फिर मैंगो के लिए ड्रॉ कर लिया, ठीक है। ये था अपना question number four. I hope आपको क्वेश्चन नंबर फोर भी एकदम अच्छे से समझा रहेगा। अब हम क्वेश्चन नंबर फाइव देख लेते हैं अपने ग्राफ का। तो क्वेश्चन नंबर फाइव हम फटाफट देख लेते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव में हमें पूछा गया है, फटाक से मैं क्वेश्चन नंबर फाइव भी लिख लेता हूँ। क्वेश्चन नंबर फाइव में हमें बोला गया है students planted trees in five villages of Sangli district, make a bar graph of this data, ठीक है। तो अपने को देखो स्केल इसमें ऑलरेडी गिवन, गिवन है कि आप क्या करो, वाई एक्सिस को on Y axis one centimetre, one centimetre कितने ट्रीज के बराबर है, सौ ट्री के बराबर है, ठीक है। अपने को ऑलरेडी गिवन है। तो अपने को डेटा क्या क्या दिया लिख लेते हैं अपन फटाक से। तो क्या दिया अपने को, names, name of the villages, और उसके बाद दिया है अपने को नंबर ऑफ ट्रीज प्लांटेड, ठीक है। ये अपने को सेकंड डेटा दिया गया है। पहला क्या डेटा दिया गया था अपने को कि नेम ऑफ द विलेज, ठीक है। तो टोटल कितने विलेज के नाम दिए गए, फाइव। तो फटाक से हम मैं फाइव कॉलम ड्रॉ कर लेता हूँ, वन टू थ्री और ये फोर फाइव, ठीक है। तो फाइव कॉलम अच्छ-, हमने अच्छे से ड्रॉ कर लिया। अब चलो हम फाइव कॉलम का डेटा अच्छे से लिख लेते हैं। तो पहला विलेज क्या था अपना, पहला विलेज है दूधगांव, दूधगांव, उसके बाद दिया है बगनी, उसके बाद दिया है समदोली, उसके बाद दिया है आष्टा, उसके बाद दिया है अपने को कावेती पेरन। ठीक है, ये अपने को पांचों के पांचों विलेजेस के नाम दिए गए हैं। तो ये जो पहला विलेज इसमें कितना ट्री प्लांट किया गया है 500, फिर बगनी में कितना ट्री प्लांटेड किया है 350, फिर समदोली में कितना ट्री प्लांटेड किया है 600, फिर आष्टा में कितना प्लांट किया गया है 420, और ये जो लास्ट का था इस विलेज में कितना किया है फोर फाइव फोर्टी। ठीक है, तो ये अपने को डेटा दिया गया है कि आपको पाँच विलेजेस के नाम दिए गए हैं और उस पर इतने इतने ट्री प्लांट किए गए हैं, और आपको स्केल भी ऑलरेडी गिवन है कि ये बोलता है कि वन सेंटीमीटर कितने प्लांट के बराबर हो जाएगा, मतलब अगर मैं वन सेंटीमीटर ड्रॉ करता हूँ तो समझ लेना हंड्रेड प्लांट्स हमने प्लॉट किए हैं। तो चलो हम सबसे पहले तो अपना फटक से अपने स्केल्स ये बना लेते हैं अपना वाई एक्सिस और एक्स एक्सिस। तो हम सबसे पहले क्या बना लेते हैं अपना वाई एक्सिस। तो वाई एक्सिस, वाई एक्सिस अपना कैसे आता है, स्ट्रेट क्या स्लांटेड, अपना वाई एक्सिस आ जाएगा स्ट्रेट। चलो मैं वाई एक्सिस बना लेता हूँ फटाक से। ये था मेरा वाई एक्सिस, और ये मेरा स्लांटेड में क्या आ जाएगा, ये मेरा क्या आ जाएगा एक्स एक्सिस। तो ये क्या आ गया मेरा एक्स एक्सिस और ये क्या आ गया मेरा वाई एक्सिस। ठीक है, अब फटाफट से हम अपना नेमिंग कर लेते हैं। ये हो गया एक्स एक्सिस, ये हो गया वाई एक्सिस। एक्स एक्सिस में हम क्या ड्रॉ करेंगे, नेम ऑफ द विलेजेस. तो फटाक से मैं यहाँ लिख लेता हूँ नेम ऑफ दी विलेजेस, यहाँ पर हम ड्रॉ करेंगे। और एक है नंबर ऑफ प्लांट्स, तो हम वाई एक्सिस में क्या करेंगे, नंबर ऑफ प्लांट्स, ये हम वाई एक्सिस पे ड्रॉ कर लेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले अपना विलेज क्या है, दूधगांव। तो मैं एक, एक सेंटीमीटर छोड़ के क्या ड्रॉ कर लूँगा अपना, फटाफट सबका नाम लिख लेता हूँ विलेजेस के। तो पहला विलेज क्या है अपना, दूधगांव, दूध गांव। फिर सेकंड पे क्या आ जाएगा अपना, बगनी। फिर थर्ड विलेज क्या अपना, सामदोली। फिर फोर्थ विलेज अपना है अष्ट, अष्टा। उसके बाद लास्ट वाला विलेज अपना कावती पिरान।
ठीक है, कावत्ती पिरान अपना लास्ट स्टेशन है, अपना लास्ट सॉरी विलेज है। और अपने को देखो अभी अपने को स्केल ड्रॉ करने का है, तो स्केल ऑलरेडी की बने कि ऑन वाई एक्सिस 1 सेंटीमीटर कितने ट्रीज के बराबर है, 100 ट्री के बराबर है। तो ऑन स्केल लिख लो आप, scale on Y axis 1 centimetre is equal to how many, uh, trees, 100 trees के बराबर है, 100 ट्रीज के बराबर है। तो मैं स्केल लिखते समय क्या करूँगा, अब किसका मल्टीपल लिखना पड़ेगा, 100 का। तो 100, 200, 300, 400, 500, 600 और 700। क्यों मैं 700 लिखा, क्योंकि यहाँ पर हाईएस्ट नंबर ऑफ ट्री कितने हैं, 600। तो मैं एक मल्टीपल ज़्यादा लिख के 700 लिख के छोड़ दूंगा। अब चलो हम फटाफट अपना ड्रॉ कर लेते हैं। तो सबसे पहले क्या है, दुधन गाँव है। तो दुधन गाँव में कितना ट्री प्लांटेड किया गया है, 500 ट्री प्लांटेड किया गया है। तो मैं 500 तक अपना अच्छे से प्लॉट कर लेता हूँ। ये देखो यहाँ तक क्या आ जाएगा अपना 500, तो क्या हो जाएगा मेरा 500, यहाँ तक मेरा 500 आ गया। अब मैं इसको अच्छे से प्लॉट कर लेता हूँ। ये क्या मेरा हो गया 500 के लिए। फिर सेकंड पे क्या है अपना बगनी। बगनी कहाँ है, three hundred and fif-, 350 tree planted किए गए हैं। तो 350 कहाँ पर आएगा, 300 और 400 के बीचों बीच। तो ये कहाँ पर आ जाएगा, यहाँ तक आ जाएगा। तो ये आ जाएगा बगनी, कहाँ तक आ जाएगा, यहाँ तक आ जाएगा। ठीक है, ये अपना आ गया बगनी। तो मैंने यहाँ पर कितने ट्री प्लांट किए, total 350 plant, tree plant किए। तो उसका कहाँ पर आ जाएगा, इसको ऐसे ड्रॉ कर लोगे। फिर उसके बाद अपना, अ, लास्ट, अ, थर्ड, थर्ड विलेज कौन सा है, सामडोली। तो सामडोली में कितने प्लांट है, 600। 600 कहाँ तक आएगा, यहाँ तक आ जाएगा। तो देखो ये क्या हो गया अपना 600 ट्री कहाँ पर प्लांट हुए, सामदोनी में। उसके बाद फिफ्थ वाला क्या है अपना, अष्टा। अष्टा पे कितना है, अष्टा पे कितने ट्री प्लांट किए गए हैं, अष्टा पे ट्री प्लांट किए गए 420। तो 420 कहाँ तक आएगा, देखो एक, एक लाइन का मतलब क्या होगा, किसके बराबर है एक लाइन, 10 के बराबर है। जैसे मैं अगर अभी टोटल कितने लाइन है, 10 लाइन है ना, पूरा ये कितना है, 1 सेंटीमीटर होता है। ठीक है, तो चलो मैं 1 सेंटीमीटर इसको मानता हूँ। तो 1 सेंटीमीटर में कितने ट्री को मान रहा हूँ, 100 ट्री को मान रहा हूँ। ठीक है, तो इसके अंदर डिवीजन कितने होंगे, 10 डिवीजन होते हैं। तो मैं अगर 100 को 10 से डिवाइड करूंगा तो कितना आंसर आएगा, 10 आएगा। मतलब इसका मतलब क्या हो जाएगा कि जो मेरा एक डैश है, एक जो डैश है केवल छोटा सा, वो कितने ट्री के बराबर हुआ, 10 ट्री के बराबर हुआ। तो अभी मेरे को ये आस्था गांव में कितना ट्री प्लांट किए गए हैं, 420। तो 420 का मतलब क्या हो जाएगा, 400 मतलब यहाँ तक आ जाएगा, लेकिन 23 और प्लांटेड किए तो मतलब कितना डैश लेना पड़ेगा, और छोटे छोटे दो डैश लेना पड़ेगा। तो मैं क्या तक लूँगा, ये अपना यहाँ तक आ जाएगा। ठीक है, तो इसको मैं अच्छे से प्लॉट कर देता हूँ। ये क्योंकि 420 है ना, तो आपके दो लाइन और ऊपर चले जाएंगे। एक लाइन कितने ट्री के बराबर हो गया अपना, Zero point one M M कितने के बराबर हो गया, टेन ट्री के बराबर हो गया, ठीक है। तो मैं कहाँ पर कर लूँगा, ट्वेंटी के लिए दो एम एम ले लूँगा, ठीक है। ये पूरा कितना वन सेंटीमीटर का है, तो इसके अंदर एक एक एम एम के क्या है, डिस्टेंस है। तो टोटल कितना एम एम हुआ, टेन एम एम। तो टेन एम एम का कितना होता है, वन सेंटीमीटर होता है। तो मैं फोर ट्वेंटी के लिए कैसे करूँगा, फोर हंड्रेड तक तो मैं यहाँ पर आ गया, लेकिन अब मेरे को ट्वेंटी थ्री और प्लॉट करने के है ना, तो ट्वेंटी के लिए मैं क्या करूँगा, दो एम एम और ले लूँगा। आई होप आपको ये समझा रहेगा। और उसके बाद अपने को लास्ट का क्या दिया गया है, फाइव फोर्टी। तो मैं फाइव हंड्रेड तक यहाँ पर आ गया और मेरा zero point one M M मतलब कितना ट्री हो रहा है, फोर ट्री, अरे टेन ट्री हो रहा है। तो फोर्टी के लिए कितना एम एम लेना पड़ेगा मेरे को, चार लेना पड़ेगा, ठीक है ना। तो मैं यहाँ पर कितना प्लॉट कर लूँगा, ये फाइव हंड्रेड तक तो मैं यहाँ पर आ गया और मुझे कितना डैश लेना पड़ेगा, छोटा छोटा फोर तक जाना पड़ेगा। तो मैं देखो ये फाइव हंड्रेड तक यहाँ पर आया और मैं यहाँ पर मतलब साढ़े पाँच सौ से एक एम एम कम ले लूँगा, तो मतलब ये यहाँ तक आ जाएगा। इसको मैं अच्छे से यहाँ पर ये प्लॉट कर लेता हूँ। देखो ये मैंने कौन सा प्लॉट कर लिया, फाइव फोर्टी को भी एकदम अच्छे से प्लॉट कर लिया, ठीक है। ये था अपना क्वेश्चन नंबर फाइव, ठीक है। ये था अपना क्वेश्चन नंबर फाइव, जिसमें हमें क्या करने का था कि आपको विलेजेस के नेम दिए गए हैं और उसमें इतने इतने ट्री प्लांटेड किए गए हैं, आप उसका Bar Graph बना के दिखाइए। तो हमने पा-, पांच विलेजेस थे, उसे हम पांच विलेजेस को हमने एक्स एक्सिस पे ड्रॉ किया और जो नंबर ऑफ ट्री प्लांटेड हुए थे वो स्केल क्या अपने को ऑलरेडी गिवन है कि, कि वन सेंटीमीटर कितने ट्री के बराबर है, हंड्रेड ट्री के बराबर है। तो मेरे को हंड्रेड का मल्टीपल लिखना पड़ेगा क्योंकि मैंने वन सेंटीमीटर को हंड्रेड ट्री पकड़ा है। तो मैं यहाँ पर अच्छे से हंड्रेड का मल्टीपल लिख लिया। अब दुधन गांव में कितने ट्री प्लांट किए गए हैं, फाइव हंड्रेड ट्री प्लांट किए गए हैं। तो देखो मैं यहाँ से क्या ले लूँगा, फाइव हंड्रेड ट्री। उसके बाद बगनी में कितने ट्री प्लांट किए गए हैं, थ्री फिफ्टी। तो ये तो अच्छे से आ जाएगा, थ्री फिफ्टी मतलब क्या आ जाएगा, three hundred and four hundred के बीच में। उसके बाद सम-, समदोली में कितने ट्री प्लांटेड किया गया है, सिक्स हंड्रेड। तो सिक्स हंड्रेड बराबर यहाँ तक आ जाएगा। लेकिन यहाँ पर देखो टू फोर्टी, फोर ट्वेंटी है, तो अपने को टोटल पता है कि ये वन सेंटीमीटर मतलब कितना हो रहा है, सौ ट्री हो रहा है, ठीक है ना, वन सेंटीमीटर सौ ट्री हो रहा है। तो मेरा एक, एक एम एम कितना हो जाएगा, एक एम एम कितने ट्री के बराबर हो जाएगा, दस ट्री के बराबर। क्यों? क्योंकि टोटल मेरे टेन लाइन्स होते हैं और एक पूरा, पूरा वन सेंटीमीटर हंड्रेड हो रहा है, तो मैं hundred divide by total ten division है ना, टेन लाइन्स है, तो मैं डिवाइड बाय टेन करूंगा तो उससे मेरे को एक एम एम की वैल्यू मालूम पड़ जाएगी। मतलब एक एम एम कितने ट्री के बराबर हो रहा है मेरा, टेन ट्री के बराबर हो रहा है। तो देखो मेरे को फोर ट्वेंटी ड्रॉ करने का, तो मैं क्या करूँगा, फोर हंड्रेड तक तो मैं यहाँ पर आ गया और मैं दो छोटे छोटे डैश और ले लूँगा, तो फिर टेन और ट्वेंटी बन जाएगा। सेम मैंने लास्ट वाले में भी किया, फोर फाइव फोर्टी है, तो मैं फाइव हंड्रेड तक तो यहाँ पर आ गया, तो मैं छोटे छोटे चार डैश एम एम और ले लूँगा। तो ये आई होप आपको क्वेश्चन नंबर फाइव भी एकदम अच्छे से समझा रहेगा, ठीक है। अब हम क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। अब हम क्वेश्चन नंबर सिक्स सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में हमें बोला गया है Yashwant allocated, Yashwant allocates different durations of time as show below two different exercise he done during week. Draw a bar graph to show the details of his schedule using a appropriate scale. ठीक है, तो आपने को क्या दिया है, Yashwant allocated different duration of time as shown below to different exercise for exercise he done during week. Draw a bar graph to show the details of schedule using a appropriate scale. ठीक है, इसके अंदर क्या है कि यशवंत ने क्या किया है कि एक्सरसाइज किया है उसने। ठीक है, उसने डिफरेंट डिफरेंट एक्सरसाइज परफॉर्म किए हैं और उसको उस एक्सरसाइज को कंप्लीट करने में क्या क्या टाइम लगा है अपने को बताया गया है। और आपको उस जो एक्सरसाइज है और जो उसको वो एक्सरसाइज को कंप्लीट करने में टाइम लगा है उसके बिहाफ पे अपने को क्या बनाने का है, Bar Graph बनाने का है। ठीक है, तो चलो सबसे पहले क्या दिया है, पहला अपने को क्या डिनोट किया गया है इन लोग में, टाइप्स ऑफ एक्सरसाइज, कि यशवंत ने कौन कौन से एक्सरसाइज परफॉर्म किए। तो सबसे पहले अपने को दिया गया है एक्सरसाइजेस, तो type of exercises Yashwant perform, तो उसमें से पहला है रनिंग, पहला एक्सरसाइज क्या है परफॉर्म किया उसने रनिंग। उसके बाद है उसने किया योगासना, योगासना। उसके बाद उसने किया साइकिलिंग, उसके बाद उसने किया माउंटेनरिंग, लास्ट में उसने किया बैडमिंटन, बैडमिंटन। ठीक है, उसने ये सब एक्सरसाइज परफॉर्म की और उसको वो एक्सरसाइज परफॉर्म करने में कितना टाइम लगा अपने को दिया गया है। तो देखो रनिंग उसने कंप्लीट किया 35 मिनट्स में, ठीक है, योगासन उसने कंप्लीट किया 15 मिनट्स में, साइकिलिंग उसने कंप्लीट किया one hours, one hours and ten minutes. ठीक है, उसने इतने टाइम में क्या कंप्लीट किया साइकिलिंग, और माउंटेनिंग कितने में किया उसने वन एंड हाफ आवर्स में।
और लास्ट में उसने क्या किया, बैडमिंटन कितने में कंप्लीट किया, फोर्टीन मिनट्स में, ठीक है। तो उसने इसे ये सब एक्सरसाइज परफॉर्म की है और उसको इतना इतना ड्यूरेशन लगा अपने को बताया गया है। तो अपने को क्या बोला गया है, इसका आप मुझे Bar Graph ड्रॉ करके दीजिए। तो चलो हम देख लेते हैं कि कैसे करेंगे। लेकिन यहाँ पर देखो एक प्रॉब्लम हो रहा है अपने को कि अच्छे से डेटा एक अच्छे फॉर्मेट में दे दी गया है। थर्टी फाइव मिनट तो हमें समझता है, फिफ्टी मिनट भी हमें समझता है, फोर्टी फाइव भी समझता है, लेकिन ये दोनों देखो, एक तो टेन एंड हाफ बोला गया है, सॉरी एक वन एंड हाफ बोला गया है, वन आवर और टेन मिनट्स। तो हमें क्या करना पड़ेगा, जो ये, ये जो बाकी के भी दो डेटा है उसे भी हम किसमें कन्वर्ट करना पड़ेगा, मिनट्स में कन्वर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो देखो ये ऑलरेडी थर्टी फाइव है तो इसका हम थर्टी फाइव लिख लेते हैं, ये फिफ्टी भी है तो इसको भी फिफ्टी लिख लेते हैं। अब वन आवर टेन मिनट्स कितना होगा, वन आवर का मतलब कितना मिनट्स होता है अपना, सिक्सटी मिनट्स होता है, बराबर। वन यहाँ पर अपन लिख लेते हैं अच्छे से, वन आवर का मतलब कितना होता है, वन आवर कितने के बराबर है अपने, वन आवर कितने के बराबर होता है, सिक्सटी मिनट्स के बराबर होता है, ठीक है। तो देखो वन आवर का मतलब सिक्सटी मिनट्स और बाकी का क्या है, टेन मिनट्स भी है, तो सिक्सटी प्लस टेन कितना हो जाएगा, सेवेंटी। मतलब ये इसका मतलब क्या हो गया, ये अपने को कितना साइकिलिंग इसको कंप्लीट करने में टाइम लग रहा है, सेवेंटी मिनट्स। वन आवर का सिक्सटी और टेन मिनट्स तो बोल ही रहा है, वन आवर और टेन मिनट्स में साइकिलिंग कंप्लीट कर रहा है, तो वन आवर का अपन सिक्सटी पकड़ लेते हैं और टेन को ऐड कर लेंगे क्योंकि ऑलरेडी मिनट्स में ही है, तो sixty plus ten seventy minutes, ठीक है। अभी देखो one and half, one hour का मतलब कितना हो गया वापस अपना, वन आवर का मतलब हो गया सिक्सटी, और ये बाकी का हाफ आवर मतलब कितना होता है, आधा घंटा। आधा घंटा मतलब हाफ का मतलब क्या होता है, वन आवर का आधा, तो वन आवर मतलब कितना हो गया, सिक्सटी मिनट्स हो गया, तो उसका आधा कितना हो जाएगा अपना, थर्टी मिनट्स। तो इसमें क्या और ऐड करना पड़ेगा, थर्टी, तो सिक्सटी प्लस थर्टी कितना हो जाएगा अपना, नाइन्टी। तो मतलब उसने माउंटेनिंग कितने टाइम में किया, नाइन्टी मिनट्स में, और ये ऑलरेडी फोर्टी फाइव तो है ही। तो देखो ये सब अपना अपने को हमने सभी जो भी डेटा अपने को दिया गया था टाइम का, उसे हमने अच्छे से मिनट्स के फॉर्मेट में लिख लिया है, खाली आपको कंफ्यूज करने के लिए दिया गया था, ठीक है। तो हमने चलो इसको भी क्या कर लिया, मिनट्स में लिख लिया कि one hour and ten minutes can be written as seventy minutes, one and half hour can be written as ninety minutes, and we got all the data in similar quantity, ठीक है। तो ये सब क्या हो गया अपना टेन टेन अपना ये सब मिनट्स में आ गए। अब हम अपने इजीली अपने क्या प्लॉट कर सकते हैं, ग्राफ प्लॉट कर लेंगे। तो चलो हमारा सबसे पहले क्या मोटिव होता है कि हम अपना फटाफट स्केल ड्रॉ कर लेंगे। पहले अपना ये का एक्सिस ड्रॉ कर लेते हैं अपने फटाक से। तो सबसे पहले हम ड्रॉ कर लेंगे अपना ये अपना वाई एक्सिस, ठीक है। ये हमने वाई एक्सिस ड्रॉ कर लिया और हम यहाँ भी क्या ड्रॉ कर लेते हैं, एक्स एक्सिस को भी ड्रॉ कर लेते हैं, और ये हमने क्या कर लिया, एक्स एक्सिस को भी ड्रॉ कर लिया। अब चलो हम फटाक से इसे नेमिंग कर लेते हैं फटाक से। तो जो हमारा टाइप्स ऑफ एक्सरसाइज है कहाँ पर प्लॉट होगा, एक्स एक्सिस पे। कभी भी जो ऊपर का लाइन होता है वो एक्स एक्सिस पे प्लॉट होता है, और जो, अ, अपने को ये वाई एक्सिस पे क्या प्लॉट हो जाएगा, टाइम। जो भी नीचे का नंबर होता है वो कहाँ पर प्लॉट होता है, वाई पे। तो यहाँ पर क्या लिख लेंगे अपन, ये अपना है एक्स एक्सिस और ये है अपना वाई एक्सिस, ठीक है। तो एक्स एक्सिस पे अपना क्या प्लॉट हो जाएगा, पहले रनिंग। तो हम स्टार्टिंग से क्या करेंगे, सबसे पहले अपना कौन सा ये है, टाइप्स ऑफ एक्सरसाइज है, ठीक है। तो ये क्या था अपना टाइप्स ऑफ एक्सरसाइज। हम क्या कर लेते हैं यहाँ पर अच्छे से लिख लेते हैं फटाक से कि ये क्या चीज़ है, यहाँ पर आएगा एक्स एक्सिस पे क्या प्लॉट होगा, टाइप ऑफ एक्सरसाइजेस, ठीक है। टाइप्स ऑफ एक्सरसाइज, पहला कौन सा एक्सरसाइज था अपना, रनिंग था। तो मैं एक सेंटीमीटर छोड़ के पहला लिख लूँगा रनिंग, उसके बाद एक सेंटीमीटर छोड़ के सेकंड क्या था, योगासना, योगासना, उसके बाद एक सेंटीमीटर छोड़ के क्या था अपना साइकिलिंग, उसके बाद एक सेंटीमीटर छोड़ के क्या था अपना माउंटेनिंग, माउंटेनियरिंग, ठीक है। और लास्ट का क्या था अपना बैडमिंटन, बैडमिंटन, ठीक है। हमने सभी के सभी क्या कर लिए, स्पोर्ट्स के नाम लिख लिए, और उसको कितना कितना टाइम लगता है वो हम वाई एक्सिस पे प्लॉट कर लेंगे। लेकिन हमें ये प्लॉट करने से पहले क्या देखना पड़ता है, स्केल देखना पड़ता है। तो देखो ये सभी किसी के टेबल में दिख रहे हैं अपने को आते हुए, ये सब देखो टेन के टेबल में आ जाएंगे, मतलब ये सब टेन से हम कर सकते हैं ना इसको। तो हम क्या कर लेंगे कि स्केल लिख के ऑन वाई एक्सिस, स्केल लिख के ऑन वाई एक्सिस वन सेंटीमीटर कितने के बराबर है, दस मिनट्स, क्योंकि टाइम है ना वो। तो एक, एक सेंटीमीटर कितने को डिनोट कर रहा है, दस मिनट को डिनोट कर रहा है। तो हम यहाँ पर क्या लिखते हैं फटाक से, अब वाई एक्सिस पर अपने पता चल गया है कि कितने का डिफरेंस लेना पड़ेगा, टेन का। तो ये जीरो टेन का मल्टीपल आ जाएगा, ten twenty thirty forty fifty sixty seventy eighty ninety और हंड्रेड तक। क्यों हंड्रेड तक लिया मैंने, हंड्रेड तक इसलिए लिया कि क्योंकि इसमें हाईएस्ट नंबर क्या है अपना नाइन्टी है, तो मैं हंड्रेड तक लिख लिया। फटाफट हम ड्रॉ कर लेते हैं। तो देखो रनिंग करने में, अ, अपना इसको यशवंत को कितना टाइम लगा, रनिंग कंप्लीट करने में यशवंत को लगा है थर्टी फाइव मिनट्स, ठीक है। तो हम फटाफट अभी इसका प्लॉट कर लेते हैं। तो ये क्या कितना टाइम लग रहा है यशवंत को ये रनिंग कंप्लीट करने में, थर्टी फाइव मिनट। तो चलो इसका भी मैंने फटाक से प्लॉट कर लिया, ठीक है। ये कितना मिनट हो जाएगा, थर्टी फाइव मिनट। अब इसको अच्छे से आप प्लॉट कर लो। तो रनिंग में इसको थर्टी फाइव मिनट्स लगे, तो थर्टी फाइव कहाँ पर आएगा, थर्टी और फोर्टी के बीच में आएगा। सेकंड में उसने योगासन कितना टाइम लगाया, फिफ्टी मिनट्स लगाया। तो योगासन को उसको कितना टाइम लगा, फिफ्टी। तो ये फिफ्टी मिनट में उसने क्या कंप्लीट किया, योगासन, ठीक है। तो ये फिफ्टी में क्या गया, योगासन। उसका साइकिलिंग में उसको कितना टाइम लगा, सेवेंटी लगा। तो सेवेंटी कहाँ पर आ रहा है अपना, यहाँ पर आ रहा है। तो साइकिलिंग में उसको कितना टाइम लगा, सेवेंटी लगा। तो सेवेंटी को मैं कहाँ प्लॉट कर लूँगा, यहाँ पर, ठीक है। फिर इसके बाद उसने माउंटेनिंग कितना टाइम में किया, नाइन्टी में। तो नाइन्टी कहाँ है मेरा, यहाँ पर है ऊपर। तो मैं यहाँ पर अच्छे से नाइन्टी को प्लॉट कर लेता हूँ। तो उसने अपना माउंटेनिंग कितने टाइम में किया, नाइन्टी मिनट्स में। तो मैं यहाँ पर नाइन्टी मिनट प्लॉट कर लिया। उसके बाद लास्ट में उसने क्या कंप्लीट किया, बैडमिंटन। बैडमिंटन को उसको कितना टाइम लगा, फोर्टी फाइव मिनट। तो फोर्टी फाइव कहाँ पर आएगा, फोर्टी और फिफ्टी के बीचों बीच। तो ये यहाँ पर आ जाएगा, फोर्टी और फिफ्टी के बीचों बीच। तो ये प्लॉट कहाँ पर हो जाएगा, यहाँ पर प्लॉट हो जाएगा, ठीक है। ये कहाँ पर प्लॉट हो गया, यहाँ पर, ठीक है। ये था अपना क्वेश्चन नंबर सिक्स, ठीक है। इसमें क्या दिया गया था अपने को, थोड़ा कंफ्यूजन किया गया था यहाँ पर। यहाँ पर देख के आप घबराना मत। सबसे पहले इसको क्या कर लेना, आप मिनट्स में कन्वर्ट कर लेना, ठीक है। तो उसे हमने क्या कर लिया, ये वन आवर टेन मिनट्स को मिनट्स में कन्वर्ट कर लिया, ठीक है। तो हमने ये दोनों को मिनट्स में कन्वर्ट कर लिया। अभी अपना सभी डेटा क्या हो गए, मिनट्स में हो गए। तो हमने क्या किया, अब स्केल देख लिया कि भाई हाँ कि ये दस दस के टेबल में आ जाएंगे। तो मैं क्या कर लूँगा, वन सेंटीमीटर को टेन मिनट्स पकड़ लूँगा। तो मैंने यहाँ पर टेन का मल्टीपल लिख लिया। सबसे पहले रनिंग कितना है, थर्टी फाइव किया। तो थर्टी फाइव कहाँ पर आएगा, थर्टी और फोर्टी के बीच में। तो थर्टी फाइव रनिंग को, योगासन को मैंने दे दिया फिफ्टी, तो मैंने फिफ्टी प्लॉट कर लिया। फिर सेवेंटी को लिए मैंने साइकिलिंग प्लॉट कर लिया, नाइन्टी के लिए मैंने माउंटेनिंग प्लॉट कर लिया, और लास्ट का क्या था अपना बैडमिंटन। बैडमिंटन के लिए कितना था, फोर्टी फाइव। तो फोर्टी फाइव कहाँ पर आ जाएगा, फोर्टी और फिफ्टी के बीचों बीच। ये था अपना क्वेश्चन नंबर सिक्स। I hope आपको ये क्वेश्चन नंबर सिक्स भी अच्छे से समझ में आ गया है। ये था अपना क्वेश्चन नंबर सिक्स, ये था क्वेश्चन नंबर सिक्स, जिसमें से हमने पहला क्वेश्चन क्या सॉल्व किया था कि practice set हमने क्या देखा था, ये वाला practice set था, ये अपना नाइनटीन था, ठीक है। इसमें टोटल अपने कितने क्वेश्चन थे, टोटल अपने सिक्स क्वेश्चन थे। practice set नंबर नाइनटीन में टोटल सिक्स क्वेश्चन में थे, जिसमें से हमने पहला भी अपना Bar Graph अच्छे से ड्रॉ कर लिया कि अपने को name of the head of the families दिया गया था, उसके बिहाफ पे हमें बार ग्राफ ड्रॉ करने का था। ये हमने फर्स्ट क्वेश्चन ड्रॉ कर लिया। उसका सेकंड क्वेश्चन हमने कि अपने को name of the zoo, zoo में कितने एनिमल रखे गए उसके ऊपर अपने को Bar Graph ड्रॉ करने का था, वो भी हमने अच्छे से ड्रॉ कर लिया, ठीक है। और अपना क्या था उसके बाद थर्ड वाले में क्या दिया गया था कि अपने को नंबर ऑफ स्टूडेंट्स दिए गए हैं और उन्होंने क्या किया है कि, आ, उन्होंने कौन-कौन से अपना एनुअल फंक्शन में भाग लिया है उसका अपने को Bar Graph ड्रॉ करने का था, जो वो भी हमने अच्छे से ड्रॉ कर लिया, ठीक है।
उसके बाद अपना क्वेश्चन नंबर फोर्थ में क्या था अपना कि अपने को एक डेटा दिया गया था कि ऑरेंज जूस मतलब जूस की जूस पीने के लिए इतने इतने कस्टमर आ रहे हैं, लेकिन यहाँ पर क्या था कि अपने को दो स्केल ड्रॉ करने के थे, एक तो स्केल आप फाइव कस्टमर पकड़ लेना और एक स्केल टेन पकड़ना। तो देखो ये क्वेश्चन नंबर वन हमने देख लिया था और ये क्वेश्चन नंबर टू हमने अच्छे से इसमें दोनों क्वेश्चन सॉल्व कर लिए थे। तो पहले में हमने एक फाइव कस्टमर को पकड़ा और सेकंड में क्या पकड़ा, टेन कस्टमर को पकड़ा। और ये था अपना क्वेश्चन नंबर फिफ्थ क्या था इसमें कि हमें फाइव विलेजेस दिए गए, उसमें इतने इतने ट्री प्लांट किए गए हैं, आप उसका Bar Graph बनाइए। तो हमने देखो वन सेंटीमीटर कितने ट्री के बराबर है, हंड्रेड ट्री के बराबर है। उसके बिहाफ पे हमने क्या कर लिया था, Bar Graph ड्रॉ कर लिया था। ये था अपना क्वेश्चन नंबर सिक्स, ठीक है। आई होप आपको practice set नाइनटीन एकदम अच्छे से समझ में आया रहेगा। फ्रेंड्स आपकी कोई भी क्वेरी हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, और आपको कैसे लगा वीडियो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। Thank you very much for listening. Okay, bye.